हेलो नमस्कार दोस्तों आज के अपना जो नेक्स टॉपिक है प्लांट वार्ट रेलेशन पादप जल सम्मंद इसमें अपने पादपों में जल का महत्व है कि पादपों या अन्य सभी सजीयों के लिए जल का क्या महत्व है सभी जीवों को जीवित रहने के लिए जल की आवेशकता होती है तो जलके महत्व पादपों में जलके महत्व के बारेपपन पिछली वीडियो में देखा था और आज तोड़ा नेक्स पॉइंट है पार गम्यता पार गम्यता तो पार गम्यता क्या होता है ये पादपों में किसी जल्ली के द्वरा जलके अणूओं का जो आवा गमन होता है वो कहलाता है पार गम्यता कि पादपों में जलके अनूओं का किसी जल्ली के द्वरा पार होना पार गम्यता कहलाता है कि पादपों में कोशी का बिक्ती या कोशी का जल्ली के द्वरा जलके अनूओं का बाहर से अंदर जाना या अंदर से बाहर आना ये कहलाता है पार गम्यता पार गम्यता और इसका जो गुण होता है इस गुण को बोलते हैं पार गम्यता अब देखो पादपों में एक जल्ली होती है जिसको बोलते हैं अर्द पार गम्यता जल्ली इसको चैनात्मक सेलेक्टिव सेलेक्टिव मेंब्रेन चैनात्मक जल्ली के नाम से भी जाना जाता है वह जल्ली जिसके द्वारा या जिसमें होकर विलायक के अनुतो निकल जाते है परंतु विले के अनुतो नहीं निकल पाते हैं अर्द पार गम्यता जल्ली के लाती है सेलेक्टिव मेंब्रेन जैसे सेलेफोन सेलोफेन सेलोफेन एक अर्द पार गम्यता जल्ली का उधारन है अर्द पार गम्यता जल्ली चैनात्मक जल्ली के नाम से भी जानी जाती है सेलेक्टिव मेंब्रेन जैसमें होके विलाइक के अनुतो निकल जाते हैं परण तु विले के अनु उसमें होके पार नहीं हो पाते हैं वो कहलाती है अर्द पार गम्यता जल्ली अब इसमें दो पॉइंट हैं परासरान और विश्रान परासरान और विश्रान पहला पॉइंट है देखो विश्रन क्या है विश्रन एक इस्प्रकार की बहुत तिक क्रिया का नाम है जिसमें अनु जो हैं अपने उच्च सांदरता से निम्द सांदरता की और अनु जो हैं अपने उच्च सांदरता चेतर से निम्द सांदरता की और स्वते ही अभी गमन करते हैं जो स्वते अभी गमन करते हैं ये किया कहलाती है विश्रन कि विश्रन की जो परिवासा है किसी माधम में किसी माधम में अब माधम वो हो सकता है थोस द्रव गैस थोस द्रव या गैस किसी भी माधम में अनु का उच्च सांदरता चेतर से निम्न सांदरता चेतर की और गमन विश्रन कहलाता है किसी भी माधम में माधम वो चठोस हो द्रव या गैस हो कि किसी भी माधम में अनु का उच्च सांदरता चेतर से निम्न सांदरता चेतर की और स्वत ही जो गमन होता है वो कहलाता है विश्रन जैसे किसी अपन जैसे एक बंद कमरा है इस बंद कमरे में इतर की सीसी का खुलना जैसे बंद कमरे में इतर की सीशी को किसी भी एक भाग में एक काउने में खोल देते हैं तो उसकी गंद के जो काण होते हैं वो उच्छ सांदरता छेतर से निम्न सांदरता छेतर की और चारो और फैल जाते हैं तो इस प्रकार से आनुओं का जो स्वत्य गंद होता है आनुओं का अपने उच्छ सांदरता छेतर से निम्न सांदरता छेतर की और जों का स्वत्य गंद होता है वो कहलाता है विश्रने इसी प्रकार से केमेनोफोर को पोटिशन पर मेगनेट इसको जैसे के बीकर में जल लेके उसे जल में कुछ मात्रा में यदि केमेनोफोर के क्रिस्टल दाले जाएं केमेनोफोर के क्रिस्टल दाले जाएं तो ये अपने आयनों में तूटके और तुरंत रूप से ये द्रव के सभी वागों में या इस पात्र के सभी वागों में समान रूप से खेल जाता है और उसका रंग कैसा कर देता है लाल जलके कणों का रंग कैसा कर देखा लाल क्योंकि इसमें जो केमेनोफोर है और तुरंत रूप से अपने आयनों में तूटके और जलके अणों के साथ स्वते गमन कर जाता है तो इस प्रकार से विश्रन एक इस प्रकार की बहुत तिक क्रिया है जिसमें आणों का उच्छ सांबरता छेत्र से निम्न सांबरता छेत्र की और स्वते ही जो गमन होता है ये गिरिया कहलाती है विश्रन विश्रन में अपने अभी उधारन देखे थे उधारन में चाय तो सैंट या किसी एक विश्यस प्रकार की कुश्वू आले किसी इतर किसी है उस खोलने के बाद उसकी जो गंद के कण है उसकी जो कुस्वू की जो कण है वो दीरे दीरे पूरे कमरे में एक समान रूप से सुःता ही फैल जाते हैं इसी प्रकार से ज़से अपन ठोस में देखें द्रव में जैसे जल से बरे हुए किसी एक पात्र में केम एनओ फौर के और उच्छे कान डाले जाएं तो वो कान पिगल के अपनी द्रभावस्ता माखे और धेरे-धेरे पूरे जल में स्वयते ही रूप से अपने आप बे गुल जाते हैं तो ये क्रिया कहलाती है विशरण विशरण एक अच्छा पॉइंट है परासरण भी विशरण ही कहलाता है कि परिवासा जब किसी माध्य में अनों का उच्छ सांदर्ता छेतर से निम्न सांदर्ता छेतर की और जो गमन है वो कहलाता है विसरन इसमें विसरन के कुछ महत्व हैं विसरन एक इस प्रकार की बहुत तिक क्रिया है विसरन के दुआरा ही सभी सजीवों में जो स्वसन की क्रिया होती है स्वसन क्रिया विसरन के माध्यम से ही होती है के दुआरा ही होती है जिनमें O2 और CO2 का जो परिवहन होता है वो एक विसरन क्रिया के दुआरा ही होता है क्योंकि जैसे चाहे वो मानों में हो चाहे वो जन्तों में हो या फिर पादपों में तो स्वसन क्रिया वी एक विसरन का ही दारन है क्योंकि जैसे ही स्वसन क्रिया होती है ऑक्सिजन अंदर ग्रहन की जाती है CO2 जो बाहर थोड़ी जाती है तो उसमें भी वो सांद्रता के प्रेडिपेंड करता है जब फैंपडों के वायुदाब अधिक हो जाता है तो अधिक वायुदाब के जाज सियोट बाहर रिकल जाती है जब फैंपडों के वायुदाब कम हो जाता है उक्सिजन उनके अंदर प्रिवे से कर जाती है तो इस प्रकार से स्वस्थन क्रिया एक विश्रण का ही एक उधारण है दूसरा है वास्पोत सर्जन वास्पोत सर्जन की क्रिया भी विश्रण की द्वारा होती है देखो वास्पोत सर्जन वास्पोत सर्जन की पादबों के द्वारा जल का वास्प के रूप में जो उधारण किया जाता है वास्पोत सर्जन कैलाता है वास्पोत सर्जन एक इस प्रकार के ही बहुती क्रिया है कि जब वायू मंडली है आदरता कम हो जाती है तो उसमें पत्तियों के द्वारा, सूरिय के प्रकास या तापमान के द्वारा, पत्तियों के द्वारा जो जल वास्प के रूप में बाहर उपसरजित किया जाता है, वो क्रिया कहलाती है वास्पोत सरजन, वास्पोत सरजन के लिए भी एक स्वत्य क्रिया है, जिसमें जल के आउं उच्छ सांदर्ता छेत्र से निम्न सांदर्ता छेत्र की और सत्य अभी गमाने करते हैं कि जैसे ही जल पादपों की जड़ों के द्वारा जायलम और फुलम के माजन से जायलम के द्वारा असोशित किये जाते हैं और पत्तियों की सतह से सूर्य के प्रकास या वाता और निया टेंपरेचर के कारण इन पत्तियों से जो जल के अनुबाहर निकलते हैं ये किरिया कहलाती है वास्पोत सर्जन वास्पोत सर्जन की पत्तियों के द्वारा जलका वास्प के रूप में जो उसर्जन है वो कहलाता है वास्पोत सर्जन तेसरा है पाधपों में भोज्य पधार्तों के अभी गमन कि पाधपों में जो भोज्य पधार्तों होते हैं खनीज लवान जो होते हैं उनके ट्रांसफर उनके इस्थानांत्रन के लिए भी विस्षरण करिया के दुआरा ही होता है कि पाधपों में भोज्य पधार्तों का अभी गमन भोज्य पधार्त फिलोयम एक उत्तक होता है पाधपों में जो जड़ों के दुआरा आउसोसित भोज्य पधार्त फिलोयम उत्तक के दुआरा पाधप के विभिन भागों को प्रवाहित किये जाते हैं तो इस क्रिया में वो जलके साथ मिलके भोज्य पधार्त और वो भी विस्षरण क्रिया के दुआरा क्योंकि इसमें एक सह संजन बल होता है जिसमें जल्गे अनू लगातार उपर की और प्रवाहित होते जाते हैं उपर की और वास्पर फर्जन क्रिया होती है जिससे पत्यों के द्वारा जल्वास्पर के रूप में जब उकसफ़ through किया जाता है तो नीचे के अनू में महत्पुर्ण के सभी सजियों में स्वशन क्रिया विस्टरण के द्वारा ही होती है चाहे वो जन्तु हो या पाधप पाधपों में भी और जन्तों में भी स्वशन क्रिया में ऑक्सिजन और कार्मला एकसाइड का जो परिवहन है वो विस्टरण क्रिया के द्वारा ही होत दूसरा है वास्पोत सर्जन के रिया वास्पोत सर्जन पादपों की पत्तियों के दुआरा जल का वास्प के रूप में जो उठ्सर्जन किया जाता है वो कहलाता है वास्पोत सर्जन वास्प प्लस उठ्सर्जन जल का वास्प के रूप में उठ्सर्जन वैसे एक वास्पी करण भी होता है वास्पी करण इसमें एक जैविक क्रिया नहीं है वास्पोत सर्जन एक जैविक क्रिया है जिसमें पाधपों की पत्तियों के द्वारा या पाधप के वाईविय भागों के द्वारा जल का वास्प के रूप में उत्सर्जन वास्पोत सर्जन कहलाता है वैसे वास्पूत सर्जन सबसे अधिक पत्यों के द्वारा होता है बाकि अन्य भागों के द्वारा भी वास्पूत सर्जन करिया होती है अब नेक्स्ट पॉइंट है वास्पूत सर्जन की दर्को प्रभावित करने वाले कारक कि जो वास्पोत सर्जन होता है उनमें कौन-कौन से कारक हैं जो उनकी दर को प्रभावित करते हैं वास्पोत सर्जन की दर को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से कारक हैं जो वास्पोत सर्जन की दर को या सोरी विस्टरन की दर को प्रभावित करते हैं कि कौन कौन से ठेक्टर हैं जो विस्तरण की दर को प्रभावित करते हैं जिसमें पहला कारक है पहला बिंदु है पहला है ताप मान टेंपरेचर ताप मान बढ़ने पर विस्तरण की दर बढ़ती है क्योंकि अनों की गतीज उर्जा बढ़ जाती है जैसे ही टेंपरेचर बढ़ता है टेंपरेचर बढ़ने पर विस्तरण की दर बढ़ेगी जैसे पन गरम पानी में किसी चीज़ को जब घोलते हैं तो उसमें उसकी गुलनी की जो दर है वो ज्यादा बढ़ जाती है जैसे ही अनों की जो गती है उर्जा पाके अनों की गती जो है वो बढ़ जाएगी जैसे उनमें जो गती जूर्जा बढ़ने की कारण विस्तरण की दर बढ़ जाती है दूसरा है ग्राहम के विस्तरण की नियम के अनुशार है ग्राहम के विस्तरण का नियम है डी is proportional to one upon d का अंडरूट d is proportional to one upon d का अंडरूट अब इसमें जो बढ़ा d है वो तो है विस्तरण और छोटा d है ग्राहम के विस्तरण के अनुशार ग्राहम के विस्तरण का नियम है d is proportional to one upon d ग्राहम के विस्तरण के नियम के अनुशार किसी विस्तरण की दर उसे पधार्थ के गहनत्व के विस्तरण की दर विस्तरण की दर विस्तरण की विस्तरण की विस्तरण की दर वरग मूल के वित्क्रेमानुपाती होता है पहला ये ग्राहम का विस्तरण का नियम है कि किसी भी पधार्थ के जो विस्तरण की दर जो विस्तरण की दर विस्तरण की दर विस्तरण की दर विस्तरण की दर विस्तरण वाले पधार्थ जो पधार्थ फैलता है उच्छ सांदर्ता चेतर से निम्च सांदर्त विश्रित होने वाले पधार्त के गनत्व D के वरग मूल के व्युत करमानुपाती होता है उल्टा समानुपाती यह तो इस प्रकार से हो जाता D is proportional to under root D और इसका जो उल्टा हो जाएगा 1 upon D का under root कि विश्रण की दर विश्रित होने वाले पधार्त के गनत्व के गनत्व के वरग मूल के व्युत करमानुपाती होता है विलोमानुपाती या वितात्वनुपाती व्युत करमानुपाती होता है उल्टा कि इसका गनत्व के वरग मूल के व्युत करमानुपाती होता है कि जैसे जैसे पधार्थ के मात्रा बढ़ती जाती है तो विषरण की दर उतनी ही कम होती जाती है यह दिसे समानुपाती होता घनात्यों के तो घनात्यों के वरग मुल्क जैसे जैसे अपन पधार्थ की मात्रा बढ़ते है विषरण की दर बढ़ती जाती है पर यह क्या है उल्टा है जैसे जैसे अपन पधार्थ के या विश्रन विश्रित होने वाले पधार्थ की मात्रा बढ़ाते जाते हैं तो विश्रन की दर्ग कम होती जाती है तीसरा कारक है कि अणुओं का आकार बढ़ा होने पर अणुओं का आकार बढ़ा होने पर विश्रन की दर्ग कम हो जाती है तो विश्रन की दर्ग को परभावित करने वाले ये कुछ कारक हैं टेंपरेचर ग्राम का विश्रन का नियम और अणुओं का आकार कि यदि अपन किसी पधार्ग के टेंपरेचर को बढ़ा देते हैं तो विश्रन की दर्ग बढ़ जाती है क्योंकि अणुओं की गती जूर्जा बढ़ जाती है जिससे उनकी स्पीड बढ़ने के कारण उनकी विश्रित होने की दर है वो अधिके हो जाती है दूसरा है ग्राहम का विष्रण का नियम, ग्राहम के विष्रण के नियम के अनुसार, d is proportional to 1 upon d का square, कि विष्रण की दर विष्रित होने वाले पदार्थ के घनत्व, small d, density घनत्व है, कि घनत्व के वरग मूल के वित क्रमानू पाती होती है, तीसरा है अनों का आकार, कि जैसे जैसे अनों का आकार बढ़ा होता जाता है, जितने अनों आकार में छोटे होगे हैं, उनके विष्रित होने की दर है, उतनी अधिक होगी, जैसे जैसे आकार बढ़ता जाएगा, ठोस के कन, गैस के कनों की अपेक्षा आकार में बढ़े होते इसलिए गैस के विसरण की दर सबसे अधिक विसरण की दर होती है गैस गैस में उसके बाद होती है द्रव में और उसके बाद होती है ठोस में गैस के अनों का आकार सबसे छोटा फिर उसके बाद द्रवों का और फिर उसके बाद होता है ठोस का इस प्रकार अनों के आकार पर भी विसरन की दर डिपेंड करती है जैसे जैसे अनों का आकार बढ़ता जाता है विसरन की दर उसी प्रकार से कम होती जाती है तो आज अपने एक तो पढ़ाता पहारगम्यता और एक है डिफ्यूजन विसरन ये दो पॉइंट थे, विसरन एक अच्छा पॉइंट है और आपन नेक्स्ट पॉइंट में पढ़ेंगे परासरन उसको पन कल की वीडियो